Hello students, welcome to Electricalhub. So today we are going to study about SSB SC modulation by filter method. तो ये जो SSB-SC modulation जो, जो है Filter Method, इसका ब्लॉक डायग्राम कुछ ऐसा है जहाँ से यहाँ पास ये मॉड्यूलेटिंग सिग्नल रहेगा जिसे हम लोग एम टी से डिनोट किए हैं, ठीक है। मॉड्यूलेटिंग सिग्नल रहेगा, एम टी से डिनोट किए हैं, और ये रहेगा लो फ्रीक्वेंसी का, इसकी फ्रीक्वेंसी जो रहेगी लो रहेगी, जो कि कुछ इस तरह रहेगा, बहुत लो फ्रीक्वेंसी, वीक फ्रीक्वेंसी रहेगी, जो कि नहीं पहुंच पाएगी एंटीना तक, या फिर एंटीना से आगे नहीं, इसका रेंज ज़्यादा नहीं रहेगा। तो यहाँ पर इसमें एम्पलीफिकेशन करते हैं, या तो एम्पलीफिकेशन यूज़ किया जाता है यहाँ पर सबसे पहले, ठीक है। ये एम्पलीफिकेशन है, यहाँ पर अच्छे से लिख देता हूँ, एम्पलीफायर, ये एम्पलीफायर है ये पार्ट। तो जब ये एम्पलीफायर से पा, पास होता है तो ये बन जाता है एम्पलीफाइंग मॉड्यूलेटेड सिग्नल। और ये प्रोडक्ट मॉड्यूलेटर है, यहाँ पास ये कनेक्टेड रहता है कैरियर सिग्नल से, ये कैरियर सिग्नल से कनेक्टेड रहता है, और इसकी वैल्यू रहेगी जिसको हम सी टी से डिनोट करेंगे, कैरियर सिग्नल यानी सी टी, जिसे A C cos omega C T ये बोलेंगे, ठीक है, A C cos omega C T ये रहेगा कैरियर सिग्नल का वैल्यू। और ये जो कैरियर सिग्नल है इसकी फ्रीक्वेंसी जो है काफ़ी हाई रहेगी, अच्छी खासी हाई रहेगी, तो ये कुछ इस तरह रहेगा, ठीक है। तो ये बात आपको पता रहना चाहिए, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल की फ्रीक्वेंसी लो रहेगी और कैरियर सिग्नल की फ्रीक्वेंसी हाई रहेगी, इसकी value A C cos omega C T है। तो जब ये एम्पलीफाइड, एम्पलीफाइड मॉड्यूलेटिंग सिग्नल जो है ये प्रोडक्ट मॉड्यूलेटर में जाएगा और कैरियर सिग्नल भी प्रोडक्ट मॉड्यूलेटर में जाएगा, तो दोनों का प्रोडक्ट होगा, और यहाँ पर ये फॉर्मेशन हो जाएगा D S B S C का, ठीक है, डबल साइड बैंड का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, double side band suppressed carrier का। और फिर ये D S B S C जो है B P S, B P F मतलब कि बैंड पास फिल्टर से पास होगा, बैंड पास फिल्टर से पास होगा तो इसमें फिल्टर ही हम लोग को ध्यान रखना है, जो Filter Method है इसमें अलग अलग टाइप्स ऑफ फिल्टर्स होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि डी एस बी जो है, डी एस बी एस सी, उसका फॉर्मेशन कैसा रहता है। तो समझ लीजिए कोई वेव है, वो इस तरह उसका फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। मैं आपको एकदम जूम करके जैसे बताना चाहूँ कि कोई फ्रीक्वेंसी सपोज ऐसी है, उसके दो कंपोनेंट्स होंगे, एक रहेगा ये F C plus F M, modulating signal plus carrier signal का एडिशन रहेगा, एक साइड रहेगा एफ सी माइनस एफ एम, ये ऐसा रहेगा, और ये रहेगा एफ सी। तो इस कंपोनेंट को F C minus F M बोलेंगे। तो ये जो F C minus F M है ये एल एस बी है, मतलब लोअर साइड बैंड। ये जो F C plus F M है ये है अपर साइड बैंड। ये अपर साइड बैंड है और ये है लोअर साइड बैंड। तो ये जो लोअर साइड बैंड और अपर साइड बैंड है दोनों डीएसबी में रहेगी, ठीक है, डबल साइड बैंड में। डबल साइड मतलब दो टाइप के बैंड रहेंगे, एक एलएसबी और यूएसबी। तो ये जो बीपीएफ है ये दोनों में से कोई एक को ही पास करेगा, ठीक है। तो अगर डीएसबी बन रहा है, मैं यानी कि एलएसबी और यूएसबी यहाँ पर बनेगा, डीएसबी के जो दो कंपोनेंट्स हैं एलएसबी और यूएसबी, यानी कि लोअर साइड बैंड और double side band, upper side band और लोअर साइड बैंड, तो इस दो, ये दो कंपोनेंट्स में से कोई एक ही कंपोनेंट बैंड पास फिल्टर से पास होगा, ठीक है। तो हम लोग इसी के बारे में पढ़ना है कि जो कौन सा, किस फिल्टर से कौन सा वैल्यू पास होगा, ठीक है। तो यहाँ पास जो बैंड पास फिल्टर है will either pass by USB और एलएसबी, ठीक है। और ये जो बैंड पास फिल्टर हैं थ्री टाइप के हैं, मेन मेजर जो हैं थ्री टाइप के हैं। तो पहला है एलसी फिल्टर और दूसरा है mechanical filter and the third one is crystal filter. तीन टाइप के फिल्टर्स होते हैं, ठीक है। ये जो मैकेनिकल फिल्टर और क्रिस्टल फिल्टर है इसको हम लोग ये इसमें यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। क्यों यूज़ नहीं कर सकते? क्योंकि ये बहुत हाई फ्रीक्वेंसी ऑपरेशन के लिए यूज़ किया जाता है, इसको लोअर फ्रीक्वेंसी ऑपरेशन के लिए यूज़ नहीं कर सकते। तो ये जो है मैकेनिकल फिल्टर और crystal filter for high frequency operation, ठीक है। इसकी जो हाई फ्रीक्वेंसी जो मैं बोल रहा हूँ ये इतनी है, ये इसकी वैल्यू है अबाउट वन मेगाहर्ट्ज़। अगर किसी की फ्रीक्वेंसी वन मेगाहर्ट्ज़ से ज़्यादा है तभी हम लोग इसको, इस फिल्टर को यूज़ करेंगे, नहीं तो नॉट फॉर लो फ्रीक्वेंसी, ठीक है। ये लो फ्रीक्वेंसी के लिए यूज़ नहीं की जाती है, ठीक है। और for low frequency size of filter will be bulky, ठीक है। तो जब लो से, जब लो फ्रीक्वेंसी रहता है तो हम लोग को फिल्टर का जो साइज़ है काफ़ी बल्कि में बनाना पड़ता है, नहीं तो नहीं हो पाएगा इसमें, ठीक है। तो बेसिकली ये तीन टाइप के फिल्टर्स हैं जो कि यूज़ किया जाता है। फिर इसमें से जब पास होता है तो या तो एलएसबी या तो यूएसबी पास होगा, फिर इसको लीनियरिटी के साथ एम्पलीफाइड करते हैं और फिर ये एंटीना से फ्लो होना शुरू कर देता है, ठीक है। तो ये पूरा मेथड था S S B S C modulation by filter method. इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, एग्जाम में बहुत रेगुलरली पूछा जाता है ये। Thank you.